दोस्तों, आप सभी का onlytopstudy चैनल पर स्वागत है। Daily current affair quiz में आज हम देखेंगे 22 अक्टूबर की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily current affair quiz में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की कंप्लीट करंट अफेयर होती है। अगर आप इस वीडियो का नोटिफिकेशन लगातार बेसिस लेना चाहते हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लेना, नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को भी ऑन रखेगा ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। दोस्तों, टॉप 6000 क्वेश्चन आंसर्स की हमारी ई बुक जो है, जो कि complete GK, science, current affair और Computer के क्वेश्चंस कवर करती है, ये मात्र वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ में अभी आपको मिल रही है। ये आप हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से ले सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, कल की वीडियो से एक हमारा क्वेश्चन रहेगा, तो इस क्वेश्चन का आंसर सबसे पहले आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और ये क्वेश्चन है, हाल ही में जेवलिन थ्रोअर डीपी मनु ने नेशनल ओपन एथलेटिक्स में कौन सा पदक जीता है? तो जल्दी से आंसर बताइएगा अगर आप लोगों ने कल की वीडियो देखी है। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। केंद्र सरकार ने किसे नया राजस्व सचिव नियुक्त किया है? तो जल्दी से आंसर बताइएगा अगर आपको आंसर पता है। मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा संजय मल्होत्रा, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर वन का। आप इनको यहाँ पर फोटो में भी देख सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन आता है, वन्य जीव बोर्ड ने किस रिजर्व को नए टाइगर रिजर्व के रूप में मंजूरी दी है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टू का सही उत्तर रहेगा दुर्गावती टाइगर रिजर्व को, यानी कि दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर ऑप्शन सी रहेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, तीसरा क्वेश्चन है, सीसीआई यानी कि कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने किन कंपनियों पर तीन सौ बानवे करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? मेरे प्यारे दोस्तों, तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मेक माई ट्रिप, गोआईबीबो और ओयो। इन तीनों कंपनियों पर दोस्तों सीसीआई ने तीन सौ बानवे करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर रहेगा ऑप्शन डी हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, question number four very very important mark कर लेना। इसरो ने आदित्य एल वन मिशन के प्रधान वैज्ञानिक के लिए किसे नामित किया है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर रहेगा डॉक्टर शंकर सुब्रमण्यम के को, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर का। मेरे प्यारे दोस्तों, पांचवा क्वेश्चन आता है, भारत व्यापार संवर्धन संगठन के सीएमडी के रूप में किसे नामित किया है? मेरे प्यारे दोस्तों, अगर हमारा पढ़ाने का तरीका जो है आपको पसंद आता है, दस मिनट में बीस क्वेश्चन, कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करके अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में, सभी के साथ में शेयर करके दूसरे बच्चों का भी डेटा और टाइम दोनों सेव कर सकते हैं। पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा दोस्तों? ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि Pradeep Kharola, option C right answer रहेगा। आप इनको यहाँ पर इमेज में भी देख सकते हैं। दोस्तों, छठा क्वेश्चन आता है, इसरो और विज्ञान और प्रौद्योगिक मंत्रालय आकाश तत्व विषय के साथ दो दिवसीय सम्मेलन कहाँ आयोजित करेंगे? तो छठे क्वेश्चन का दोस्तों सही उत्तर रहेगा देहरादून में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का। मेरे प्यारे दोस्तों, सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार ने किसे रक्षा सचिव के रूप में नियुक्त किया है? तो सातवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन सी हो जाएगा अरमाने गिरिधर, यानी कि दोस्तों ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा सातवें क्वेश्चन का। आप इनको यहाँ पर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है आठवां क्वेश्चन, हाल ही में कौन सी राज्य सरकार संपूर्ण टैक्सी उद्योग के लिए एक साझा ऐप लॉन्च करेगी? तो आठवें क्वेश्चन का दोस्तों सही उत्तर रहेगा गोवा सरकार द्वारा, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर एट का। मेरे प्यारे दोस्तों, नौवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अपनी पुस्तक अ कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी का विमोचन किया है? मेरे प्यारे दोस्तों, अपकमिंग जितने भी एग्जाम हैं इस प्रकार के क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो जरूर इस क्वेश्चन को याद कर लेना। तो नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल साहिल सेठ दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि नौवे का राइट आंसर बी रहेगा। दोस्तों दसवां क्वेश्चन आता है, हाल ही में वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस का चौदहवां संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो दसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी मुंबई में, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन के बारे में। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम कहाँ आयोजित किए जाएंगे? तो खेलो इंडिया यूथ गेम दोस्तों कहाँ आयोजित किए जाएंगे? तो ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा मध्य प्रदेश में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का। मेरे प्यारे दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किसने भारतीय जन उर्वरक योजना शुरू की है? तो बारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा नरेंद्र मोदी जी द्वारा, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने गिद्धों के संरक्षण के लिए पैनल का गठन किया है? तो तेरहवें क्वेश्चन का दोस्तों जो राइट आंसर रहेगा that is Tamil Nadu government ने, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा mission school of excellence launch किया है? देखिए अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है दोस्तों, एक छोटा सा फीडबैक कमेंट भी आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि सर वीडियो कैसी लगी आपको, बस इतना बता देना। चौदहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा गांधीनगर, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में अंडर 23 वर्ल्ड चैंपियनशिप में मेडल जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? दोस्तों ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि देखिए पहला वर्ड यहाँ पर ऐड हो गया है। तो 15 क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी साजन भनवाल, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 15 का। आप इनको यहाँ पर इमेज में भी देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारत में पुलिस स्मृति दिवस कब मनाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा?
16 का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा 21 अक्टूबर को, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 16 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, एकता नगर गुजरात में मिशन लाइफ का शुभारंभ किसने किया है? तो सत्रहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा नरेंद्र मोदी जी द्वारा। आप इनको यहाँ पर देख सकते हैं। तो 17 का राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। अगला क्वेश्चन आता है, कौन सा मंत्रालय 16 नवंबर 2022 से वाराणसी यानी कि काशी में काशी तमिल संगम का आयोजन करेगा? तो 18वें क्वेश्चन का दोस्तों सही उत्तर रहेगा शिक्षा मंत्रालय, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा 18 क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, फिनटेक प्लेटफॉर्म फोन पे ने अपना पहला ग्रीन डेटा सेंटर कहाँ लॉन्च किया है? तो 19वें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों भारत में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 19 का। मेरे प्यारे दोस्तों 20वां क्वेश्चन है, हाल ही में ग्लोबल यूथ क्लाइमेट समिट किस देश में शुरू हुआ? तो 20वें क्वेश्चन का दोस्तों सही उत्तर रहेगा ऑप्शन डी बांग्लादेश में। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अभी दोस्तों बात करते हैं होमवर्क के बारे में और क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। तो आज का हमारा होमवर्क है कि कौन सी राज्य सरकार किसानों को आधार संख्या के समान एक विशेष कृषि आईडी प्रदान करेगी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कर लेना इस क्वेश्चन को और इस क्वेश्चन को ट्राई करिए और सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में आंसर बताएगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। आज का जो हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है दोस्तों, ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है? तो इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताएगा और जितना भी एक्स्ट्रा फैक्ट दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय के बारे में आपको पता है वो भी नीचे कमेंट बॉक्स में बताने की कोशिश करिएगा। और जो कि हमारा कल का होमवर्क का क्वेश्चन था दोस्तों कि किस पहल के तहत भारतीय रेलवे ने पहली बार हाई स्पीड व्हील प्लांट विकसित करने के लिए निजी फर्म को शामिल करने के लिए निविदा जारी की है? तो यह आपका दोस्तों मेक इन इंडिया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी रहेगा। ये हमारा कल का होमवर्क का क्वेश्चन है। ऑलराइट, सबसे पहले दोस्तों बताइए वीडियो कैसी लगी। प्लीज आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो अगर आप लोगों ने लाइक नहीं किया तो लाइक करके अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कर देना। देखिए 10 मिनट की वीडियो में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन पूरी यूट्यूब पर दोस्तों केवल और केवल इसीलिए कि आपका डे, डेटा जो दोस्तों हम रोज मतलब जितने भी आपका जीबी डेटा होता होगा उसको सेव करने के लिए, साथ ही साथ आपका टाइम सेव करने के लिए। एक एक घंटे की वीडियो दोस्तों बहुत लोग बना रहे हैं, बट ये इस तरीके से पूरा चैलेंज लेकर के 10 मिनट के अंदर कवर करना बहुत ही डिफिकल्ट होता है। बट बहुत सारे बच्चे हैं ऐसे कि इसको उतना सीरियसली ले नहीं रहे हैं। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए। और 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी PDF है इसको मात्र वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ में अभी परचेज कर लेना दोस्तों। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, या फिर हमारी वेबसाइट से या फिर व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करके भी ले सकते हैं। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।